गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग डिस्कस कर रहे थे बेटा DIGESTIVE SYSTEM का, है ना बेटा, किसका? DIGESTIVE SYSTEM को डिस्कस कर रहे थे और डिस्कस करने के बाद अब हम उसका नेक्स्ट पॉइंट जो है उसको डिस्कस करेंगे आज, दैट इज डाइजेस्टिव ऑर्गन्स। कौन कौन से ऑर्गन्स हैं जो डाइजेस्टिव और सिस्टम में हेल्प करते हैं, तो सबसे पहले हम उनकी बात करेंगे। सबसे पहला जो ऑर्गन्स होता है बेटा दैट इज माउथ। क्या होता है हमारा माउथ, मुंह होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी हम कुछ खाते हैं तो सबसे पहले वो हमारे मुंह में रखा जाता है और मुंह में रखने के बाद हम उसे क्या करते हैं बेटा, चबाते हैं, है ना। सबसे पहले माउथ के अंदर जब फूड जाता है बेटा तो क्या होता है, वहाँ पर हमारे जो टीथ होते हैं वो टीथ क्या करेंगे, फूड के लिए क्रश करेंगे, यानी कि छोटे-छोटे पीसेस में क्या करते हैं वो तोड़ देते हैं। और हमारे माउथ में प्रेजेंट सैलिवरी ग्लैंड, कौन सी ग्लैंड बेटा, सैलिवरी ग्लैंड, जो क्या प्रोड्यूस कराती हैं, सैलाइवा, यानी कि लार प्रोड्यूस कराती हैं। तो सैलिवरी ग्लैंड, अ, सैलाइवा प्रोड्यूस कराती हैं और इसके बाद वो क्या होता है, हमारे फूड में लार जो होती है वो क्या होती है, मिक्स हो जाती है, है ना, और हमारे फूड को अच्छे से पचाने में, डाइजेस्ट करने में हमारी हेल्प करेगी। अब टीथ क्या होते हैं बेटा, टीथ होते हैं हमारे फोर टाइप के टीथ। टीथ भी तो हेल्प कर रहे हैं ना फूड को थोड़ा सा, अ, छोटा करने में, उसके स्मॉल पीसेस में। तो teeth are four types. Teeth कितने टाइप के होते हैं बेटा, फोर टाइप्स के आपके टीथ होते हैं। कौन कौन से? सबसे first incisor, incisors, second number canine, second number canine, number third premolar and number fourth molars. These are the types of teeth. ये क्या होते हैं बेटा, टीथ के टाइप्स होते हैं। सबसे पहले होता है इंसीजर। इंसीजर टीथ कौन से होता है बेटा, जो सबसे टॉप एंड बॉटम पे होते हैं, है ना। और सामने क्या कहाँ हो, जो हमारे सामने मुंह के सामने जो सबसे पहले लगे होते हैं वो हमारे क्या होते हैं बेटा, इंसीजर टीथ होते हैं। सामने के जो चार दांत होते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं? इंसीजर्स कहलाते हैं, है ना। ये चपटे होते हैं और तेज होते हैं। जो भी चीज़ हम काटते हैं तो सबसे पहले हमें इन्हीं का यूज करना होता है। कहीं भी हम एप्पल या कोई भी चीज़ खाते हैं तो बेटा सबसे पहले हम कौन से अपने टीथ को यूज करते हैं? इंसीजर के लिए, है ना। इंसीजर्स के बाद आते हैं कैनाइंस। कैनाइंस क्या होते हैं? ये इंसीजर के जस्ट पीछे और नुकीले होते हैं, है ना। ये दो नीचे और दो ऊपर प्रेजेंट होते हैं और ये फूड को फाड़ने का काम करते हैं, फूड को खींचने का काम करते हैं, है ना बेटा। नेक्स्ट है प्रीमोलर्स। ये कब आते हैं बेटा? ये कैनाइंस के बाद में आते हैं प्रीमोलर्स। और प्रीमोलर्स का जो नंबर होता है वो कितना होता है? एट होता है। प्रीमोलर्स के नंबर कितने होते हैं बेटा? एट होते हैं। चार आपके ऊपर वाले जबड़े में होते हैं और चार आपके नीचे वाले जबड़े में होते हैं। ये क्या होते हैं? ये थोड़े से बड़े होते हैं, स्ट्रांग होते हैं एंड थिक यानी कि मोटे होते हैं। कौन? Premolars. They are used for grinding food और ये भोजन को, फूड को पीसने के काम आते हैं। हमारे मुंह के अंदर फूड को पीसने के काम आते हैं बेटा। कौन आते हैं? Premolars. And last is molars. तो मोलर्स बेटा होते हैं, इनका नंबर होता है कितना? ट्वेल्व। छः नीचे की साइड होते हैं और छः आपके ऊपर की साइड होते हैं। And the last pair of molars both in upper and lower jaw are called wisdom teeth. Last pair को क्या कहते हैं बेटा? उसे कहते हैं विजडम टीथ। विजडम टीथ जिसे कहते हैं अक्कल दाढ़, अकल की दाढ़, है ना। तो वही होता है हमारे पास क्या? Wisdom teeth. Molars teeth grind the food fine paste. ये क्या करते हैं? भोजन को बहुत ही ज़्यादा स्मॉल पार्टिकल्स में चेंज कर देते हैं और उनका पेस्ट बना देते हैं। And helps the tongue to push the food down to the food pipe. और फूड पाइप के थ्रू भोजन को नीचे भेजने में हेल्प करते हैं।
There are 32 teeth in human beings. 8 plus 4 plus 8 plus 12 equal to 33 means 8 आपके होते हैं कौन से बेटा? इंसीजर्स। 4 हमारे क्या होते हैं? कैनाइंस। एंड 8 अगेन क्या होते हैं? प्रीमोलर्स। एंड 12 क्या होते हैं बेटा? मोलर्स। तो total number of teeth in human being is 32.